हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel SUPERME STUDY POINT में। जी दोस्तों, सुपर मी स्टडी पॉइंट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का भूगोल का क्वेश्चन आंसर। जी दोस्तों, NCERT सिलेबस का आपको क्वेश्चन आंसर बताया जाएगा, पूरा बुक का सॉल्यूशन आपको बताया जाएगा। तो हम अपने वीडियो को पार्ट बाय पार्ट लाएंगे, चैप्टर बाय चैप्टर लाएंगे। तो दोस्तों हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आने वाले वीडियो आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों आज हम क्लास ट्वेल्थ के, जी दोस्तों क्लास ट्वेल्थ के भूगोल NCERT के टोटल क्वेश्चन आंसर का हल बताएंगे। तो दोस्तों आज हमारा टॉपिक्स है भूगोल का पहला चैप्टर मानव भूगोल एवं प्रकृति एवं विषय क्षेत्र। मानव भूगोल, प्रकृति एवं विषय क्षेत्र। मानव भूगोल, प्रकृति एवं विषय क्षेत्र पहला चैप्टर का नाम है। दोस्तों सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि मानव भूगोल जो भी पहला चैप्टर होगा उसका हम लोग कुछ मेन पॉइंट जो भी होंगे उनको पढ़ लेंगे। कुछ मेन पॉइंट जो पढ़ेंगे वो बिल्कुल क्वेश्चन आंसर टाइप का ही रहेगा, जिस उसी तरह से हम क्वेश्चन बनाए हैं, सेट किए गए हैं कि आपको आंसर भी उसका सामने सामने मिलेगा, एकदम से आपका पॉइंट बाय पॉइंट मिलेगा। दोस्तों बहुत ही अच्छा सोल्यूशन बताया जाएगा आपको, पूरे एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन में है कि मानव भूगोल को परिभाषित कीजिए। आपका भूगोल का सबसे पहला चैप्टर जब ओपन कीजिएगा तो यही भूगोल मिलेगा और भूगोल का सबसे पहला तो मानव भूगोल का परिभाषा अनेक भूगोलविद के द्वारा, अनेक को वैज्ञानिकों के द्वारा अलग-अलग प्रकार की भाषाएं हैं, परिभाषाएं हैं। तो पहला ए जो है मानव भूगोल। मानव भूगोल एक ऐसा भूगोल है जिसमें विश्व की जनसंख्या, मानव की क्रियाएं, मानव बस्तियां आदि का अध्ययन किया जाता है। ये एक भूगोल का परिभाषा। दूसरा है कि फ्रेडरिक रैटजेल ने अपनी पुस्तक एंथ्रोपोजियोग्राफी में बताया है कि मानव भूगोल मानव समाजों तथा धरातल के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है। जी दोस्तों ये जो है फ्रेडरिक रैटजेल के अनुसार है, ठीक ना। रैटजेल को याद रखने का तरीका आप लोगों को याद रखना है कि रैट में चूहा और जेल में जेल, चूहाओं का जेल जो नाम है दोस्तों। तीसरा नंबर है एलन सी सैंपल के अनुसार तीसरे भूगोलविद जो है वो मानव भूगोल स्थिर पृथ्वी एवं क्रियाशील मानव के बीच परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है।
इस तरह से पहला चैप्टर में पहला पॉइंट हम लोग पढ़े, मानव भूगोल को परिभाषित कीजिए। तो दोस्तों एग्जाम में अलग अलग टाइप से अति लघु क्वेश्चन, लघु उत्तरीय में, दीर्घ उत्तरीय इस टाइप से मिलेगा आपको। तो दोस्तों चलते हैं next question, question number two. Question number two है, मानव भूगोल की प्रकृति से आप क्या समझते हैं? तो मानव भूगोल की प्रकृति, मानव भूगोल में समस्त मानवीय तत्वों एवं क्रियाकलापों जैसे जनसंख्या, मानवीय क्रियाओं जैसे कि कृषि एवं आखेट, मानवीय घर, गांव, नगर, सड़क, रेल, उद्योग, खेत, पतन आदि का अध्ययन किया जाता है। क्योंकि मानव का संबंध प्राकृतिक पर्यावरण से भी है, इसलिए मानव भूगोल में प्राकृतिक से संबंधित तत्वों जैसे जल, प्राकृतिक वनस्पति, मृदाएं, जलवायु, भू आकृतियाँ तथा आदि का भी अध्ययन किया जाता है। मानव भूगोल की प्रकृति का संबंध मानवीय तत्वों के अध्ययन के साथ साथ प्राकृतिक पर्यावरण से संबंधित तत्वों के अध्ययन से भी है। दोस्तों यह था क्वेश्चन नंबर दो, मानव भूगोल की प्रकृति से आप क्या समझते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो का सॉल्यूशन आपको मिला। अब चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन। घबराना नहीं है दोस्तों, क्वेश्चन जब आप इस, इसका आंसर जब आप कॉपी में वीडियो को रोक के आसानी से लिख के आप फेयर भी बना सकते हैं और पूरी क्लास की तैयारी कर सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल से। दोस्तों हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो आपको क्लास एट हो या नाइन्थ हो या टेंथ हो, इलेवन ट्वेल्थ हो, हर आठ प्रकार की सब्जेक्टों की भूगोल हो, इतिहास हो, हिंदी हो, हर तरह की चैप्टर बाय चैप्टर हम वीडियो लाते हैं। आप हमारे चैनल से बिल्कुल घर बैठे तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री पर चलते हैं और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ है उस पर प्रेस कीजिए, फिर बेल आइकन आएगा दोस्तों, उससे बजा देने से, उसको प्रेस करने से ये होगा कि हम जब भी वीडियो डालेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री में चलते हैं कि मानव के प्राकृतिकरण से आप क्या समझते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मानव का प्राकृतिकरण, जब मानव की उत्पत्ति हुई तब मानव को तकनीकी ज्ञान प्राप्त नहीं था, जिस कारण प्राकृतिक पर्यावरण मानव को नियंत्रण में रखता था। इस प्रकार मानव प्राकृतिक पर्यावरण से डरता था और उसकी पूजा करता था। इसी अवस्था को मानव का प्राकृतिकरण कहते हैं, जिसमें मानव प्रकृति का नियंत्रण था।
दोस्तों वीडियो बहुत लंबा बनेगा, इसलिए हम इस वीडियो में आधा ये बताएंगे, इस चैप्टर का आधा ही बताएंगे, फिर इसी चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट बनेगा, वो पार्ट नंबर दो होगा। तो ध्यान से चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि बेल आइकन भी दबाइएगा और ताकि आने वाले वीडियो आपको मिलेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर चलते हैं। पर्यावरणीय निश्चयवाद के विचार से आप क्या समझते हैं, इसकी प्रमुख विशेषताएं बताइए। पर्यावरणीय निश्चयवाद, निश्चयवाद विचारधारा के अनुसार मनुष्य को निष्क्रिय एवं प्रकृति का दास बताया गया है, जो प्रकृति की प्रबल शक्तियों से डरता है और उसकी पूजा करता है, जबकि प्रकृति की प्रबलता पर विशेष ध्यान दिया गया है और इस आधार पर इसे पर्यावरणीय निश्चयवाद कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है लघुत्तरीय अति लघुत्तरीय टाइप में कि पर्यावरण निश्चयवाद क्या है। जी दोस्तों, इस बार के एग्जाम में भी पूछा गया बिहार बोर्ड में आठ वाले के ट्वेल्थ में भूगोल में यह पूछा जाता है कि पर्यावरण निश्चयवाद क्या है। आगे इसी में दोस्तों कि निश्चयवाद विचारधारा में मनुष्य प्रकृति की देन है और समस्त मानवीय कार्य प्रकृति द्वारा नियंत्रित है। प्रकृति की स्थिति जलवायु, उच्चावच मृदा, खनिज आदि के अनुसार ही मनुष्य के शारीरिक गठन, भोजन, वस्त्र, आश्रय आदि का निर्माण निर्धारण होता है। इसकी कुछ विशेषताएं हैं दोस्तों, उस विशेषताएं को भी हम लोग जानते हैं। ये लॉन्ग टाइप में क्वेश्चन में पूछेगा, लॉन्ग टाइप क्वेश्चन पूछेगा इसमें कि पर्यावरणीय निश्चयवाद के विचार से आप क्या समझते हैं, इसकी प्रमुख विशेषताएं बताइए। जब तो लॉन्ग टाइप क्वेश्चन हुआ, यानी कि दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन हुआ दोस्तों, ध्यान से समझिए। अगर आपको दिया जाएगा कि पर्यावरणीय निश्चयवाद के विचार से आप क्या समझते हैं, तो ये शॉर्ट टाइप यानी कि लघु उत्तरीय या अति लघु उत्तरीय में ये क्वेश्चन दिया रहेगा वन या दो मार्क्स में। और जब ये इसकी प्रमुख विशेषताएं पूछेगा तो पाँच मार्क्स। इसकी विशेषताएं भी हम जान लेते हैं साथ साथ। पर्यावरणीय निश्चयवाद की विशेषताएं, तो दोस्तों चलते हैं पर्यावरणीय निश्चयवाद के विशेषताएं के बारे में। <clears throat> पर्यावरणीय निश्चयवाद के विशेषताएं, मानव ने समय के साथ साथ प्रकृति के नियमों को समझते हुए तकनीक को विकसित किया और प्रकृति के अवसरों का लाभ उठाता गया, तो मानवीय क्रियाकलापों की छाप पर्यावरण पर पड़ने लगी और इस अवस्था को प्रकृति का मानवीयकरण कहते हैं, जिसमें प्रकृति पर मानव का नियंत्रण होता है। एक उदाहरण लेते हैं। उदाहरण, मानव जल पर चल नहीं सकता लेकिन तैर सकता है और जहाज के द्वारा सफर कर सकता है। ठीक इसी तरह हम हवा में नहीं उड़ सकते, लेकिन वायुयान और अन्य साधनों द्वारा यह भी संभव है। इसके साथ ही गर्मी में एसी और ठंड में गर्मी के लिए उपकरण जैसे रूम हीटर का निर्माण भी किया गया है।
क्वेश्चन नंबर अगला चलते हैं छः, संभववाद विचार से आप क्या समझते हैं? दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। संभववाद विचार से आप क्या समझते हैं, इसकी प्रमुख विशेषता बताइए। तो अभी भी मैंने पिछले वीडियो सॉरी पिछले क्वेश्चन में बताया कि जब प्रमुख विशेषता हो तो क्वेश्चन लॉन्ग टाइप का हो जाता है, वो क्वेश्चन दीर्घोत्तरीय हो जाता है, वो ज़्यादा मार्क्स का होता है। तो संभववाद के बारे में पहले जानेंगे कि संभववाद होता क्या है। संभववाद विचारधारा यह बताती है कि मानव प्रकृति से भी अधिक महत्वपूर्ण है, वह अपनी बुद्धि बल तथा कार्यकुशलता के आधार पर पर्यावरण को प्रभावित करता है। संभववाद विचारधारा के अनुसार मानव पर्यावरण की कठपुतली नहीं है, अर्थात अन्य शब्दों में संभववाद विचारधारा यह स्पष्ट करती है कि मानव प्रकृति का दास नहीं है। समय के साथ साथ मानव ने विज्ञान और तकनीक का विकास किया और प्रकृति की शक्तियों पर विजय पाने में सफल हुआ। आज मानव सब कुछ कर सकता है, जैसे कि मानव जल पर चल नहीं सकता लेकिन तैर सकता है और जहाज के द्वारा सफर कर सकता है। हम हवा में नहीं उड़ सकते लेकिन वायुयान और अन्य साधनों द्वारा यह भी संभव है। गर्मी में एसी और ठंड में गर्मी के लिए उपकरण जैसे रूम हीटर का निर्माण भी किया गया है। इसी की तरह विशेषता संभववाद विचारधारा की विशेषताएं। संभववाद विचारधारा मानव को अत्यंत शक्तिशाली मानती है जबकि प्रकृति की शक्तियों को अनदेखा करती है। विशेषता नंबर दो, फ्रांस के लूसियन फेब्रे और विडाल डी ला ब्लॉस इस विचार के समर्थक हैं। थ्री नंबर उदाहरण एक लेते हैं, नदियों पर बांध बनाकर सिंचाई व्यवस्था द्वारा कृषि करना। चार नंबर, समय बीतने के साथ साथ पर्यावरण निश्चयवाद विचारधारा की तरह संभववाद विचारधारा की भी आलोचना होने लगी और यह विचारधारा भी ज़्यादा दिनों तक नहीं टिक पाया। अब अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, सात नंबर की क्वेश्चन, नव निश्चयवाद क्या है? दोस्तों पहले हमने बताया कि पर्यावरणीय निश्चयवाद क्या है, फिर बताया कि संभववाद विचारधारा क्या है, अब बता रहे हैं कि नव निश्चयवाद क्या है। नव निश्चयवाद विचार का क्या अर्थ है या नव निश्चयवाद विचारधारा से आप क्या समझते हैं, इस विचार की प्रमुख विशेषताएं बताइए। अथवा रुको और जाओ निश्चयवाद किसे कहते हैं, इस विचार की प्रमुख विशेषता बताइए। क्वेश्चन दोस्तों जो भी मैंने पढ़ा सब क्वेश्चन एक ही है, सबका आंसर अलग एक ही है। क्वेश्चन थोड़ा थोड़ा बोलने में लिखने में अलग तरीका है। रुको और जाओ निश्चयवाद अगर बोला जाएगा तो भी नव निश्चयवाद हुआ और नव निश्चयवाद बोला जाएगा तो भी नव निश्चयवाद हुआ। तो इसकी प्रमुख विशेषता और ये है क्या, ये जानते हैं। तो पहले जानते हैं कि नव निश्चयवाद या रुको और जाओ निश्चयवाद किसे कहते हैं।
नवनिश्चयवाद विचारधारा में प्रकृति एवं मानव दोनों को महत्वपूर्ण माना जाता है। नवनिश्चयवाद विचार प्रकृति के मानव को विकास के अवसर उपलब्ध कराती है और मानव इनका प्रयोग करके विकास को संभव बनाता है, लेकिन प्रकृति ने इन अवसर पर एक सीमा भी निर्धारित की है। इस प्रकार मानव पर्यावरण का नुकसान किए बिना विकास के अवसरों का लाभ ले सकता है। नवनिश्चयवाद के विचार को 1920 के दशक में ऑस्ट्रेलिया के भूगोलवेत्ता ग्रिफिथ टेलर ने प्रस्तुत किया था। उन्होंने इस विचार को निश्चयवाद तथा संभववाद के विचार के बीच एक समझौते के रूप में प्रस्तुत किया, क्योंकि मानव तथा प्रकृति के संयुक्त प्रयास के बिना कोई भी विकास संभव नहीं है। ग्रिफिथ टेलर ने नव निश्चयवाद को रुको और जाओ निश्चयवाद का नाम भी दिया है। इसकी विशेषताएं यानी कि नव निश्चयवाद या रुको और जाओ निश्चयवाद की क्या विशेषताएं, तो पहला विशेषता नव निश्चयवाद विचार मानव एवं प्रकृति दोनों को समान रूप से मानता है, महत्वपूर्ण मानता है। दूसरा, ग्रिफिथ टेलर और फ्रांसीसी बेकन इसके समर्थक है। तीसरा उदाहरण लेते हैं, जब भी मानव ने प्रकृति का नुकसान किया है तब उसे प्राकृतिक आपदा को झेलना पड़ा है। और एक चौथा विशेषताएं हैं, यह विचार आज भी प्रचलन में है, इसलिए इसे आधुनिक निश्चयवाद भी कहा जाता है। तो दोस्तों आधुनिक निश्चयवाद, नव निश्चयवाद और रुको और जाओ निश्चयवाद सब एक ही है, तो घबराना नहीं है। तो दोस्तों इस वीडियो बहुत ही लंबा हो गया है, इसलिए फिर से इस भूगोल part 1 का पार्ट नंबर 2 वीडियो बनेगा, जिसमें आगे का क्वेश्चन आंसर कराया जाएगा। दोस्तों एक एक क्वेश्चन आंसर एक एक चैप्टर वाइज आपको कराया जाएगा भूगोल का class 12th का, तो NCERT का। दोस्तों तो इस तरह से अनेकों वीडियो और सभी चैप्टर को पढ़ने के लिए, पूरे बुक खत्म करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और हमारे बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। दोस्तों धन्यवाद, अगले वीडियो के लिए बने रहिए, आते हैं अगले वीडियो में, मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।